हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? एकदम चंगा, सब मस्त होना भी चाहिए, सब कुछ फाइन, तभी तो होगी पढ़ाई एकदम सुपर। बहुत पढ़ना है, बहुत पढ़ना है। कोई भी चैप्टर देख रहे हो शुरू होता है तो एंड का नाम ही नहीं लेता। भाई क्या करें, मैं समझ सकता हूं आपकी मजबूरी कि बहुत पढ़ाई करनी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो, एक टेंशन सा लगा रहता होगा। बट लाइफ में टेंशन नहीं लेने का, टेंशन देने का। बिल्कुल पढ़ाई करो, टीचर को टेंशन दो, अरे भैया ये बच्चा कैसे इतना डेवलप कर गया, अचानक इसमें इतना प्रोग्रेस कैसे आ गया, ये तो कुछ था ही नहीं। क्योंकि आप पढ़ाई करोगे तो अपने आप you will develop, you will progress, you will get successful in life. तो आप ध्यान रखना, पढ़ाई करनी है, मन से करनी है, दिल से करनी है, राइट। हम स्टार्ट कर रहे हैं आज एक टॉपिक जिसका नाम है बेटा microscope. Microscope एक ऐसा डिवाइस है, microscope एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो छोटे इमेज को बड़ा करता है, जो छोटे से इमेज को लार्ज करता है। ये मैग्नीफाई करता है ऑब्जेक्ट के इमेज को, ये मैग्नीफाई करता है, लार्ज करता है, बड़ा करता है। इसी को हम कहते हैं microscope. अब मैं आपको बताता हूं microscope में ध्यान से देखना। Microscope में सबसे पहले तो ये इमेज को क्या करता है, मैग्नीफाई करता है। ध्यान से सुनो, it magnify the image, it magnify the image. दूसरी बात सुन लो आप microscope के बारे में, it consist of convex lens, it consist of convex lens. ये कौन सा लेंस रखता है अपने पास? कॉन्वेक्स लेंस, राइट। याद रखना, ये अपने पास कॉन्वेक्स लेंस रखता है। दूसरी बात, कॉन्वेक्स लेंस के बारे में आपको मैंने बताया था कि किसी भी कॉन्वेक्स लेंस का अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फोकल लेंथ से ज्यादा है तो इमेज रियल बनता है, और अगर ऑब्जेक्ट फोकल लेंथ से कम है यानी फोकस के अंदर है तो इमेज वर्चुअल बनता है। यही तो होती है क्वालिटी किसकी, कॉन्वेक्स लेंस की। तो microscope की बात करें तो microscope में एक कॉन्वेक्स लेंस होता है, ध्यान रखना। अब microscope के अंदर सबसे पहले पहला microscope आएगा सिंपल microscope. अब आपसे कोई पूछे कि what is simple microscope, simple microscope किसे कहते हैं, तो सिंपल microscope का मतलब ये नहीं कि सिंपल देखने में, सिंपल microscope का मतलब इसके पास एक कॉन्वेक्स लेंस होता है, और अगला टॉपिक पढ़ाऊंगा कंपाउंड Microscope, उसमें दो कॉन्वेक्स लेंस होते हैं। तो सिंपल Microscope में सबसे पहले आप देखो आपके पास एक कॉन्वेक्स लेंस होता है। Okay, you have a convex lens, right. और ये रहा इसका फोकस, किसका, इस कॉन्वेक्स लेंस का। और ऑब्जेक्ट को हम फोकस के अंदर रखते हैं, फोकस के अंदर ये वाला केस आया तो ऑब्वियस सी बात है ये वर्चुअल इमेज बनाएगा। बनाते हैं, एक ये सेंटर हो गया, एक यूं लाइट जाएगी ऐसे पास कर जाएगी, और एक लाइट बिल्कुल बिल्कुल सेंटर से जाएगी, राइट। अब सेंटर से जब लाइट जाती है तो यहां पे ये लाइट मिल नहीं पाती, इसको इधर तो इमेज बन ही नहीं पाता, तो इसको इमेज को बनाने के लिए वर्चुअली पीछे जाना पड़ेगा। तो वर्चुअली पीछे जाने के लिए थोड़ा स्पेस बना देते हैं, इस सबको हटा देते हैं हम। ये सब अब क्या कर रहा है, वो हटाओ, ये सब चीजों को हटाओ, रिमूव करो, तभी तो हम डायग्राम बना पाएंगे भाई, जगह तो है नहीं। तो अब हम क्या करेंगे बेटा, बताना जरा। अब हम इस रे को क्या करेंगे, इस रे को हम पीछे की तरफ बढ़ाएंगे। क्या बनाने के लिए बढ़ाएंगे, इमेज बनाने के लिए। तो अब इस रे को वर्चुअली आप पीछे बढ़ा, तो ये जब रे वर्चुअली पीछे बढ़ेगा, वर्चुअल जाकर एक इमेज बना देगा, काफी बड़ा सा इमेज बनाएगा। It will make a virtual image, it will make a virtual image. नाम इसका रख दो A dash and this is your what, this is your what, B dash. ये होता है रे डायग्राम। किसका रे डायग्राम होता है बेटा? इसको मैं हटा देता हूं थोड़ा सा, फिर से बना देता हूं रे, और आपको रे टेढ़ी लग रही है तो दोबारा रे बना देता हूं, है ना, टेंशन नहीं लेने का। यहां से अब आप क्या करो, ये एकदम वर्चुअल रे गया और जाके बड़ा सा इमेज बना दिया। यही काम करता है, ऐसे ही काम करता है कॉन्वेक्स लेंस। और यहां साफ दिख रहा है कि जो ऑब्जेक्ट है जिसका नाम हमने ए बी रखा है, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यहां फोकल लेंथ से कम है, तभी तो वर्चुअल इमेज बना। यही होता है सिंपल Microscope का डायग्राम। और एक बात और ध्यान दो बेटा, ये जो डिस्टेंस है आपका वो यू है लेफ्ट साइड, और ये जो डिस्टेंस है यहां से लेके यहां तक लेंस के सेंटर से, ये आपका क्या है, वी है, इमेज है। फिर एक बात और, यहां जो इमेज बनता है वो एक फिक्स डिस्टेंस पे बनता है। सुनो, ये जो सिंपल Microscope जो इमेज बनाता है वर्चुअल इमेज, ये एक फिक्स डिस्टेंस पे बनाता है, एकदम फिक्स्ड डिस्टेंस। और वो फिक्स्ड डिस्टेंस वो हम डी कहते हैं, डी, इसकी वैल्यू होती है 25 सेंटीमीटर।
इसे कहते हैं लीस्ट डिस्टेंस। लीस्ट डिस्टेंस सबसे क्लोजेस्ट डिस्टेंस पे इमेज बनाता है। अगर मैं ऑप्टिक्स में अब स्मॉल डी लिखूं तो समझ जाना मैं 25 सेंटीमीटर लिख रहा हूं, ये फाइनल इमेज यहीं पे बनाता है। और वैल्यू जब लेंगे तो माइनस भी लगाएंगे। माइनस क्यों लगाएंगे? क्योंकि लेफ्ट साइड है। जब वैल्यू लेंगे तो माइनस के साथ लेंगे। ओके, अब आएगा कि भैया अब इसका मैग्निफिकेशन बताइए, मैग्नीफाइंग पावर बताइए, कुछ भी बोल सकता है मैग्निफिकेशन। तो कैसे निकालेंगे? सबसे पहले लगा देंगे lens formula, one upon V minus one upon U is equal to one upon F. अब इस फॉर्मूले में आप ऊपर नीचे दोनों साइड, ऊपर नीचे नहीं, सिर्फ ऊपर ऊपर v से मल्टीप्लाई कर दो तो v by v minus v by u is equal to v by f. V by v कितना हो गया? वन। V by u जानते हो, image distance by object distance, magnification, ये तो होता है मैग्निफिकेशन, आ गया। और v की जगह पे क्या लिख सकते हो आप वैल्यू में? Minus of d by f. इस m को इधर ले जाओ, इसको इधर लाओ, तो m is equal to क्या आ गया बेटा? One plus d by f. यही फॉर्मूला है मैग्निफिकेशन ऑफ सिंपल Microscope. नहीं, अगर आपसे कोई पूछ दे कि बताओ क्या मैग्निफिकेशन होता है सिंपल Microscope का, तो आप फोकल लेंथ पता कर लें, क्या फोकल लेंथ है पूछ लेना, या 25 रख देना, मैग्निफिकेशन निकाल के दे देना आंसर। ये ले भाई पकड़, ये है मैग्निफिकेशन किसका? सिंपल Microscope. तो सिंपल Microscope का ऑब्जेक्ट फोकल लेंथ से अंदर होता है और ये वर्चुअल इमेज बड़ा सा बनाता है मैग्निफिकेशन, और जो इमेज बनाता है वो फिक्स डिस्टेंस पे, इसे हम कहते हैं लीस्ट डिस्टेंस, सबसे क्लोजेस्ट डिस्टेंस, जो कि वैल्यू होती है 25 सेंटीमीटर। ये फिक्स है, इमेज जब भी बनाएगा तो लीस्ट डिस्टेंस पे बनाएगा, 25 सेंटीमीटर पे बनाएगा, एकदम फिक्स डिस्टेंस पे बनाएगा। This is called the magnification. अब जब आपने ये पढ़ लिया Microscope में, ये जो आपने पढ़ा that was what, that was simple Microscope. ये जो आपने पढ़ा ना बेटा, ये कौन सा Microscope पढ़ा आपने? Simple Microscope, that was simple Microscope, ये सिंपल Microscope था। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट Microscope का जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे कहते हैं कंपाउंड Microscope. कंपाउंड Microscope, ध्यान से सुनना। Next topic is your, next topic is your compound, compound Microscope.
Compound microscope, ध्यान से देखना। अब अगर आपसे कोई पूछता है कि what is your compound microscope, compound microscope किसे कहते हैं, तो आपको मैं बताऊँ, कंपाउंड Microscope भी तो काम वही है, इमेज को बड़ा करना, बट कंपाउंड Microscope में दो कॉन्वेक्स लेंस होते हैं बेटा, दो, देयर टू कॉन्वेक्स लेंस, याद रखना। यहाँ पे दो कॉन्वेक्स लेंस हम लेते हैं, इसको हमेशा ध्यान रखना, एक कॉन्वेक्स लेंस और एक दूसरा बड़ा सा। We take the two convex lens. इसमें से एक कॉन्वेक्स लेंस जो पहला वाला होता है वो छोटे एपर्चर का होता है और दूसरा वाला बड़े एपर्चर का होता है, बड़े साइज का होता है। ये वाला लेंस ऑब्जेक्टिव लेंस कहलाता है क्योंकि ये ऑब्जेक्ट के करीब होता है, और ये वाला लेंस आई लेंस कहलाता है, आई पीस कहलाता है क्योंकि ये आँखों के करीब होता है। उसके बाद क्या बताया गया कि ये जैसे ऑब्जेक्टिव लेंस है तो इसके लिए जो भी डाटा लिखेंगे उसके नीचे ओ लिख दिया करेंगे। अब इसका ये वहाँ पे मान लो ये आपका हो गया इसका फोकल लेंथ, ओके, एफ के नीचे ओ, ऑब्जेक्टिव का फोकल लेंथ। अब इसका जो ऑब्जेक्ट रखते हैं हम, ध्यान से देखना, इसका, इस लेंस का जो ऑब्जेक्ट रखेंगे वो इसके फोकस से बाहर रखते हैं। समझ में आ गया मैंने क्या बताया था? जब किसी कॉन्वेक्स लेंस का ऑब्जेक्ट फोकस से बाहर है तब ये रियल इमेज बनाएगा। तो ये पहला अपना एक इमेज बनाएगा, ये लाइट गई, एक लाइट कहाँ से, सेंटर से, और यहाँ पर आकर ये सेंटर हो गया, राइट। ये सेंटर को सी वन मान लो, और ये लाइट गई, ये लाइट आई, ये लाइट आई, और ये ऑब्जेक्ट का नाम अगर हम रख दें ए बी, तो इसका एक वर्चुअल इमेज बन गया, रियल सॉरी रियल इमेज बन गया, वर्चुअल थोड़ी रियल बनाना, नाम है इसका ए डैश फिनिश। अब आप बताओ, कुछ चीजें बताओ, ए से सी वन, ए सी वन, ये इसका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है तो यू ओ लिखेंगे और यू में माइनस लगा देंगे अगर वैल्यू की बात करें तो। क्यों क्यों माइनस लगा देंगे? क्योंकि लेफ्ट साइड है। हम क्या लगा देंगे, माइनस लगा देंगे बेटा, ओके। और बड़ा करके लिख देता हूँ मैं, थोड़ा सा दिक्कत आ रही है तो माइनस ऑफ यू हो गया। और ए डैश सी वन, यहाँ से ये इसका इमेज बन गया, तो ए डैश सी वन को क्या लिख दोगे आप, is equal to V O, plus में लेंगे क्योंकि राइट साइड बना है, ओके। अब आप जानते हो, ये कई बार मैंने बताया है, चाहे Microscope हो या सिंपल सवाल हो, हमेशा पिछला जो इमेज होता है वो अगला ऑब्जेक्ट बन जाता है। तो ये जो इसका इमेज बना, अब इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगा, यस ऑब्जेक्ट। अब ये फिर क्या करेगा, अब ये वाला इसका ऑब्जेक्ट बनेगा, अब ये जाकर फाइनल इमेज बनाएगा, ये ध्यान रखना। तो यहाँ से भी दो रेज निकाल देते हैं, एक रे तो आपको पता ही है, हाँ जी, एक रे कहां से, सेंटर से, और एक रे पैरेलल। अब देखो यहां पे क्या होता है, पहले के जगह उधर भेज देते हैं, मैं एक ट्रिक बताता हूं। अब एक रे तो सेंटर से निकाल देना, इसका सेंटर मान लो सी टू मान लिया, एक रे आप सेंटर से निकाल देना, मैं मना नहीं कर रहा हूं, लेकिन इस रे को अगर आप पहले इधर भेज दोगे ना तो इधर जरूरी नहीं है कि मिल ही जाए, क्योंकि ये वर्चुअल इमेज बनाएगा। और ए डैश बी डैश इसके लिए इमेज है, बट इसके लिए ऑब्जेक्ट है, और इसके लिए जब ये ऑब्जेक्ट बनेगा तो ये इसके फोकस के अंदर होगा। यार इसका जो फोकल लेंथ होता है वो ये, यानी मैं क्या कहना चाह रहा हूं आप नहीं समझे, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ऑब्जेक्टिव लेंस का जो ऑब्जेक्ट होता है वो उसके फोकल लेंथ से ज्यादा होता है, फोकस से बाहर होता है। लेकिन जब ये बनता है इसका ऑब्जेक्ट कौन, इसका बनाया हुआ इमेज जब इसका ऑब्जेक्ट बनेगा तो इसका लिए जब ऑब्जेक्ट बनेगा, इसके लिए जब बनेगा तो इसके फोकस से अंदर होगा। यानी इधर से तो देखा जाए ये क्या है, अगर आप यहां से यहां तक की डिस्टेंस देखोगे बी डैश से यहां तक, ए डैश से सी टू, तो ए डैश सी टू जो है वो उसके लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है लेफ्ट साइड। इधर से ये वी है पर उधर से वो यू है, तो इधर से ये यू बनेगा किसका, ई का। और ये जो यू ई होगा, यहां पे ये जो यू ई होगा बेटा, ये इसके फोकल लेंथ के अंदर होगा, फोकल लेंथ के अंदर होगा। इसका मतलब अब जो ये अपने ऑब्जेक्ट का वर्चुअल इमेज बनाएगा, तो वर्चुअल बनाएंगे कैसे, एक तो रे ऐसे और इधर ले जाएंगे तो रे मिलेगा नहीं, तो मैं यहां पे रे को रोक देता हूं, ट्रिक है, पहले इसको ना पीछे बढ़ाकर, इसको पीछे बढ़ाओ और इधर से भी पीछे बढ़ाओ, पहले इमेज बना दो, ठीक है। अब इसी लाइन को फिर ऐसे आगे, क्या ट्रिक था, अगर मैं पहले आगे बढ़ा देता तो जरूरी नहीं है कि पीछे आने पे यहां पे कहीं लाइन मिल ही जाती। तो ट्रिक ये डायग्राम एक बार में बनाना है झटके में, तो एक तो सेंटर से लाइट भेज देना और एक लाइट को पैरेलल उधर मत भेजना, पैरेलल ले जाकर फिर वापस पहले मिला देना, तब उसको बढ़ा देना, तब इससे रे डायग्राम एक बार में बन जाएगा। कहीं आपने पहले ही बढ़ा दिया, एक्सटेंड कर दिया, तो जरूरी नहीं है कि पीछे ये मिल ही जाए। ओके, ये ट्रिक होता है डायग्राम बनाने का। अब यहां पर आपका एक वर्चुअल इमेज बन गया, इसका नाम क्या रख दें, A double dash B double dash. Yes, ये बन गया final ray diagram compound microscope का। तो कंपाउंड Microscope में दो लेंस होते हैं, ऑब्जेक्ट के करीब ऑब्जेक्टिव लेंस, आंखों के करीब आई लेंस, आई के पास। ऑब्जेक्टिव लेंस का जो ऑब्जेक्ट होता है वो उसके फोकस से बाहर होता है, तो अब ये अपना रियल इमेज बनाता है। और जब ये इमेज आई लेंस के लिए ऑब्जेक्ट का काम करेगा तो ये जब इसका ऑब्जेक्ट बनेगा तो ये इसके फोकस के अंदर आ जाता है। यानी कि इसका जो ऑब्जेक्टिव होगा, इसका जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होगा, वो इसके फोकल लेंथ से कम होगा। It means ये फिर पीछे बढ़कर वर्चुअल इमेज बना देगा। यानी फाइनल इमेज वर्चुअल बनता है A dash B double dash तो अगर मैं बात करूँ A double dash C two की तो इमेज बन गया। तो इसको क्या लिखोगे? VE image for eye lens और ये फिक्स है कि 25 सेंटीमीटर पे बनेगा। वैल्यू लोगे तो minus of D minus of 25 final image 25 पे ही बनता है। अगर हमें दिखाई दे रहा है तो ऑब्वियसली ओके तो ये रे डायग्राम था किसका? ये हो गया इसका ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ये हो गया इधर से इमेज डिस्टेंस ये हो गया इधर से ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और ये final image distance that is the concept अब पेपर में आएगा, अब आप ध्यान से देखिए कि हर इंस्ट्रूमेंट का, चाहे माइक्रोस्कोप हो या टेलीस्कोप हो, मैग्नीफाइंग पावर निकालिए या एंगुलर मैग्निफिकेशन निकालिए। या तो बोलेगा एंगुलर मैग्निफिकेशन निकालिए, या इसका एक और नाम है मैग्नीफाइंग पावर। दो चीज़ पूछता है। या तो बोलेगा एंगुलर मैग्निफिकेशन निकालिए, या पूछेगा बेटा मैग्नीफाइंग पावर निकालिए। दोनों को हम एम से ही इंडिकेट करते हैं। और ये एक फॉर्मूला होता है निकालने का, m is equal to beta by alpha. Yes, ये याद तो मैग्नीफाइंग पावर जब निकालने की बारी आएगी तो याद रखिएगा फॉर्मूला जब आप यूज़ करोगे बीटा बाय अल्फ़ा। अब बोलोगे सर ये बीटा और अल्फ़ा क्या है, कैसे Microscope का, कंपाउंड Microscope का मैग्नीफाइंग पावर जब हम निकालेंगे तो इसमें दो एंगल का रेशियो होता है, उसमें से एक एंगल बीटा है और एक एंगल अल्फ़ा है। अब आप मुझे ये समझाओ कि बीटा क्या है और अल्फ़ा क्या है, तो मैं बताता हूँ। बीटा वो एंगल है जो इमेज बनाता है, A double dash B double dash, ये जो बनाएगा कहाँ पर, आई लेंस पे, ये हो गया आपका बीटा। फिर बोलोगे अल्फ़ा क्या है सर? अल्फ़ा वो एंगल है जो ऑब्जेक्ट बनाएगा यहीं पर आई लेंस पे। तो भैया ऑब्जेक्ट तो बहुत दूर है, यहाँ से हम कैसे एंगल दिखाएँ? तो उसके लिए क्या है, कहा जाता है आप एक काम करो, ऑब्जेक्ट दूर है ना, तो यहाँ पर एक काम किया जाता है, ऑब्जेक्ट के साइज़ का एक लाइन यहाँ खींच दिया जाता है और ये एंगल अब दिखा दिया जाता है। यस, ये एंगल हो गया अल्फ़ा। यस, हालाँकि ये जो लाइन हमने मान लो इसका नाम कर, इस लाइन का हम नाम रख देते हैं, कुछ नाम ए डबल डैश डी रख देते हैं, एग्जांपल हो गया। अब क्या है कि अब आप होता क्या है मैग्नीफाइंग पावर? ये दो एंगल का रेशियो होता है, बीटा और अल्फा। बीटा कौन? जो इमेज बनाएगा। अल्फा कौन? जो ऑब्जेक्ट बनाएगा। कहां पर? दोनों आई लेंस पे। लेकिन पंगा ये है सर कि हम इसका एंगल तो दिखा देते हैं बट इसका एंगल नहीं दिखा पा रहे हैं। लाइन खींचेंगे सब रे कट जाएगा, सब डायग्राम गलत हो जाएगा। तो ट्रिक ये है, आप ऑब्जेक्ट के साइज को इमेज के ऑब्जेक्ट के साइज को इमेज के लाइन में ही कंसीडर करो। आप ऑब्जेक्ट को इमेज के ही लाइन में कंसीडर कर लो, उसी साइज का लाइन मानकर, तब अल्फा दिख जाएगा। ये जो देख रहे हो आप ए डबल डैश डी, ये ए डबल डैश डी ना ए बी के बराबर है। बस ऑब्जेक्ट को वर्चुअली इमेज कर, इमेजिन कर लेना कि वो ऑब्जेक्ट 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 उसी के साइज का ऑब्जेक्ट, एक वर्चुअली ऑब्जेक्ट, इसका वर्चुअल ऑप्शन इमेज के लाइन में मान लेना, सिर्फ अल्फा दिखाने के लिए, बस और कुछ नहीं। अब हम इस फॉर्मूले को आगे डिराइव करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। अब हम इसके लिए क्या करेंगे और क्या आपको करना है वो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आप आ जाओ in triangle A double dash B double dash A double dash C two B double dash. कौन से ट्रायंगल में आ गए? A double dash B double dash C two, इसमें बीटा आ रहा है। अब आप ले लो tan B. बेटा आप देखिए अब हम करें तो क्या करें, बीटा और अल्फा का रेशियो चाहिए मुझे। तो ट्रिक क्या है, आप सबसे पहले बीटा कौन से ट्रायंगल में आ रहा है, अब आप आ जाओ इन ट्रायंगल, बीटा इस ट्रायंगल में आ रहा है, क्या नाम है इसका, A double dash B double dash C two. Okay, इसमें tan beta ले लो, tan beta तो बीटा बन ही जाएगा। Tan beta is equal to perpendicular upon base. Okay, ये बीटा आ गया। अब हमें चाहिए अल्फा, तो अल्फा के लिए थोड़ा दिमाग लगाओ। अल्फा के लिए देखो ऊपर वाला राइट एंगल ट्रायंगल है। अब अल्फा के लिए आप ऊपर आ जाओ, A double dash D C two, आराम से देखना, बहुत अच्छा डेरिवेशन है। इसमें आ जाओ, अल्फा ले लो, tan alpha. तो tan alpha हो गया आपका परपेंडिकुलर। अच्छा फिर वही बात आ गई, tan alpha तो अल्फा बन ही जाएगा, तो tan alpha को हम अल्फा लिख ही देते हैं, tan तो हट ही जाना है, perpendicular upon base, upon base. और आपको पता ही है कि A double dash D size में तो ए बी के बराबर है, तो अगले स्टेप में ए डबल डैश डी को मैं लिख दूंगा फिर किसके बराबर, A B by A double dash C two.
ये हो गया क्या, ये निकल गया बीटा और ये निकल गया बीटा और ये निकल गया अल्फा। ओके, बीटा अल्फा आ गया। हमें बीटा अल्फा थोड़ी चाहिए, हमें बीटा अल्फा थोड़ी चाहिए सर, हमें जो चाहिए वो बताओ ना। हमें चाहिए मैग्निफिकेशन। हमें क्या चाहिए? मैग्निफिकेशन, है ना। हमें तो चाहिए मैग्निफिकेशन कि हम मैग्निफिकेशन कैसे निकालें। How can we get the magnification? तो मैग्निफिकेशन निकालने के लिए आप ध्यान से देखिएगा, इसके लिए अब आप आ जाओ, मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है क्या आपके पास, उसमें आ जाओ। तो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला आपके पास है m is equal to beta by alpha, right. अब m is equal to जो बीटा बाय अल्फा है बेटा, अब यहां से बीटा की वैल्यू आप निकाल चुके हो, A double dash B double dash by A double dash C two divided by alpha. Alpha क्या आया? A B upon A double dash C two. यहां से ये कैंसिल हो गया, ये आ गया A double dash B double dash upon A B, ये आ गया। ओके, एम आ गया बीटा बाय अल्फा, ये आ गया। अब सर अब क्या करें, अब थोड़ा सा काम करो। अब ये जो आया ना, इसमें एक काम करना, इसमें आप ऊपर नीचे इसी में A dash B dash into A dash B dash upon A B. अब आपने क्या करना है, ये जो एम आया बीटा बाय अल्फा, अब इसमें क्या करना, इसमें ये आ गया कैंसिल होकर, अब अपने मर्जी से आप क्या करना, मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देना, किससे, ए डैश बी डैश से A dash B dash. Okay, अब इसके बाद अब आप ध्यान दो, m is equal to, अब आप सोचो, अब आप सोचो आई लेंस के लिए इमेज कौन है, A double dash B dash. Eye lens के लिए ऑब्जेक्ट कौन है, ए डैश बी डैश। तो आ तो रहा है image size upon object size, इसके लिए आया ना। अगर इसका देखा जाए तो ये इमेज साइज, इसको देखा जाए तो ये ऑब्जेक्ट साइज, यानी इसको अगर गौर से देखा जाए तो ये बन गया मैग्निफिकेशन ऑफ आई लेंस, इसको देखा जाए तो। और अगर इसको देखा जाए तो इसके लिए ये है इमेज और इसके लिए ये है ऑब्जेक्ट। तो अगर इसको देखा जाए तो इसके लिए ये क्या हो गया, इमेज साइज, ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए ये हो गया इमेज साइज, और ऑब्जेक्टिव लेंस के लिए ये हो गया ऑब्जेक्ट।
तो अगर देखा जाए इसको तो image size by object size objective lens के लिए तो एम ई इंटू क्या? एम ओके तो ये बन गया, एक फॉर्मूला बन गया, एक फॉर्मूला समझ लो क्या कि जब दो लेंस कंबाइन होते हैं तो जिस तरह आपने देखा था कि पावर ऐड होकर आता है, जिस तरह आपने देखा था कि focal length one upon F one plus one upon F two करके आता है, उसी तरह याद रखना कि जो मैग्निफिकेशन होता है दोनों का मल्टीप्लाई करके ही टोटल मैग्निफिकेशन बनता है। अभी जस्ट एक रिलेशन आया है कि जब दो लेंस कंबाइंड होते हैं, चाहे इंस्ट्रूमेंट हो या सिंपल सवाल हो, पावर ऐड होकर आता है, focal length one upon F one plus one upon F two करके आता है और मैग्नीफाइंग पावर मैग्निफिकेशन मल्टीप्लाई करके आता है। अब यहाँ तक जब आ गया तो इसके बाद एक सिंपल सी बात है, अब क्या करो, हेयर ध्यान से देखना, अब मैं अलग-अलग एमओ और एमई निकालूँगा, अलग-अलग निकालूँगा, राइट। तो एमओ, एमओ तो आप लिख देना कि एमओ तो होगा वीओ बाई और मॉड लगा देना, मैग्निफिकेशन में मॉडल चलता है, राइट। तो ये तो एमओ हो गया। अब बारी एमओ आ गया, अब एमई निकाला जाए तो एमई के लिए आप लगा दो, फाइनल इमेज कौन बनाएगा, आई लेंस बनाएगा, कहाँ पे बनाएगा, लीस्ट डिस्टेंस पे बनाएगा। तो इसके लिए आप वही वाला पैटर्न जैसे सिंपल Microscope में लगाया था, तो आई लेंस के लिए आप ये फॉर्मूला लगा दो, one upon V minus one upon U is equal to one upon, किसके लिए लगा दो, आई लेंस के लिए। इसका जो मैग्निफिकेशन लिखोगे वो सिंपल we by you में लिख दोगे, क्योंकि इसमें कोई फाइनल इमेज तो बना नहीं रहा है, जो डी डिस्टेंस का कोई चक्कर तो है नहीं। बट जब आई लेंस का लिखने जाओगे, इसका लिखने जाओगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए वही जो सिंपल Microscope में किया था, ठीक है। अब ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई कर दो, वीई से कर दो, वीई से मल्टीप्लाई, तो वन वीई से multiply, VE by UE, VE से मल्टीप्लाई, वीई बाई एफ। क्या किया मैंने, क्या कर दिया मैंने बेटा, मैंने क्या किया, सोचो मैंने क्या किया, मैंने किया ये कि इसको इसमें वीई, we से वी से मल्टीप्लाई, जैसे मैंने अभी सिंपल Microscope में किया था, ये हो गया वन, ये VE, V by U, V by U किसका, आई लेंस का, तो ये बन गया एम। और आपको पता है फाइनल इमेज कहाँ बनता है, अभी लिखाया था मैंने, लीस्ट डिस्टेंस पे लेफ्ट साइड, तो इमेज डिस्टेंस इसका आप वैल्यू रखोगे तो माइनस डी, अब यहाँ पे माइनस डी रख दो बाई एफ ई, बस इसको उधर लाओ, उसको उधर ले जाओ, तो मैग्निफिकेशन ऑफ आई लेंस आ गया one plus D by F E. ये तो अभी मैंने बताया ही था आपको, याद करो अभी मैंने निकाला था ना ऐसे, किसका, सिंपल Microscope का वही प्रोसेस यहाँ पे जो सिंपल Microscope का निकला था ना one plus D by F E, वही मेथड आई लेंस के लिए अप्लाई कर देना। क्यों? क्योंकि फाइनल इमेज ये बनाएगा कहाँ पर, लीस्ट डिस्टेंस पे, तो इसी के फॉर्मूले में डी आएगा, इसमें थोड़ी आएगा, इसमें थोड़ी डी आएगा, इसके मैग्निफिकेशन में थोड़ी डी आएगा, तो आई लेंस में आएगा ना। तो क्या करना है, आई लेंस के लिए लेंस फॉर्मूला लगा देना है, उसके बाद ऊपर वी से वी से मल्टीप्लाई कर देना है, और वी कहां पे बन रहा है फाइनल इमेज, माइनस डी पे, लीस्ट डिस्टेंस पे, तो लास्ट में जहां पे वी है यहां पे जैसे ये वन हो गया, ये एम हो गया, अब वी के जहां पे माइनस डी रख देना, आगे हो गया। अब आ जाओ तो अब वापिस आ जाओ फ्रॉम फर्स्ट, कहां आ जाओ वापिस फ्रॉम फर्स्ट में, बस हो गया। क्या आ गया मैग्निफिकेशन फर्स्ट में आओगे, रख दो M O magnification of objective lens, M E magnification of eye lens, पहले एम ओ रखते हैं ये वाला, तो आ गया वी ओ बाई ओ, उसके बाद one plus D by F. यहां मॉड लो तब भी चलेगा, नहीं लो तब भी चलेगा। क्यों? फोकल लेंथ कॉन्वेक्स लेंस का हमेशा पॉजिटिव, और डी तो आपने नेगेटिव के साथ ले ही रखा है तो पॉजिटिव ही लेना है। तो अब लास्ट में जो फॉर्मूला बन गया आपका magnification of what, compound microscope, ये बन गया। यस, ये बन गया। ऑब्जेक्टिव का अलग फोकल, अलग मैग्निफिकेशन, आई लेंस का अलग मैग्निफिकेशन, और दोनों रिलेशन आप निकाल चुके हो, दोनों को रख दो, you will get the final magnifying power और final magnification of compound microscope. This is the concept, this is very important concept. कैसे कैसे हुआ समझ में आ गया, डायग्राम समझ में आ गया। अल्फा और बीटा दो एंगल लेने हैं, एक फाइनल इमेज का एंगल होगा, एक ऑब्जेक्ट का होगा। ऑब्जेक्ट के साइज को यहां कंसीडर कर लेना, तभी एंगल दिखा पाओगे, वरना नहीं दिखा पाओगे। ट्रायंगल ले लेना, इस ट्रायंगल में tan बीटा से बीटा, इस ट्रायंगल में tan अल्फा से अल्फा, मैग्निफिकेशन होता है बीटा बाई अल्फा, बीटा की वैल्यू रखना, अल्फा की रखना, ये आ जाएगा। फिर अपने तरफ से ऊपर नीचे ए डैश बी डैश से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेना। फिर क्या होगा, इसके लिए ये इमेज, इसके लिए ये ऑब्जेक्ट, इमेज बाय ऑब्जेक्ट, ये आ गया मैग्निफिकेशन ऑफ आई लेंस। इसके लिए आ जाओ, इसके लिए देखोगे तो ये इमेज, इसके लिए ये ऑब्जेक्ट, तो ये हो गया इमेज बाय ऑब्जेक्ट, किसका, ऑब्जेक्टिव लेंस का हो गया। क्या सीखा कि जब कंपाउंड Microscope बनता है तो कंपाउंड Microscope में जो total magnification, total magnifying power होता है, वो दोनों अलग-अलग ऑब्जेक्टिव लेंस और आई लेंस के मैग्निफिकेशन का मल्टीपल होता है। उसके बाद आप दोनों की वैल्यू अलग-अलग निकालोगे। ऑब्जेक्टिव लेंस की कैसे निकालोगे, वो सिंपल we by you से निकालोगे। आई लेंस का कैसे निकालोगे, वही जो मेथड हमने अपनाया था, कहां कहां अपनाया था, सिंपल Microscope में लेंस फॉर्मूला लिखेंगे, वी से मल्टीप्लाई करेंगे, we by you इसका एम बन जाएगा, और उसके बाद वी के जगह पे, चूंकि फाइनल इमेज यही बना रहा है लीस्ट डिस्टेंस पे, तो इसकी इमेज डिस्टेंस के जगह पे माइनस डी लिख देंगे, लेफ्ट साइड माइनस डी रख दो, फिर दोनों अलग-अलग निकाल कर वापस रख दो, you will get the final formula. याद रखना, रट जाओ, V O by U O inside the mod, क्योंकि नेगेटिव को भी प्लस बनाना है, मैग्निफिकेशन में सब प्लस होना चाहिए। One plus D by F E, इसमें मॉड लगाने की जरूरत नहीं है, फोकल लेंथ ऑलरेडी पॉजिटिव होता है, डी तो वैल्यू के साथ आ ही रहा है पॉजिटिव, बस।
फिर लोग बोलते हैं, एक लास्ट चीज बोलते हैं कि भाई एक बात बताओ मुझे, मुझे इसकी लेंथ पता नहीं है। कभी-कभी ये भी आएगा, आएगा बहुत जरूरी कि कंपाउंड Microscope की लेंथ बताइए, आखिर कंपाउंड Microscope की क्या लंबाई होगी, what will be the length, ये भी बताइए। तो लेंथ का मतलब होता है दोनों के बीच की डिस्टेंस, C1 और C2 के बीच की डिस्टेंस, C1 C2 मतलब C1 और C2 के बीच की जो डिस्टेंस होगी वही लेंथ होगा, यहां से यहां तक की लंबाई लेंथ होगा। कभी-कभी ये बोलता है कि जो simple Microscope, sorry compound Microscope के जो दोनों लेंस होते हैं एक ट्यूब में होते हैं, ट्यूब के साथ जुड़े होते हैं, ट्यूब में, ट्यूब, ट्यूब होती है, एक एंड पे ये, एक एंड पे ये, तो ट्यूब की लंबाई बताइए, ट्यूब की लेंथ बताइए। अरे भैया वही है कंपाउंड Microscope की लेंथ बताइए। अरे भाई वही है, दोनों के सेंटर के बीच की दूरी बताइए। तो जब लेंथ पूछ दे तो यहां से यहां तक की डिस्टेंस बतानी है, तो यहां से यहां तक की डिस्टेंस को हम ऐसे लिख सकते हैं, C1 C2 के बीच की डिस्टेंस को देखो, A dash C one plus इधर से आ जाओगे तो कितना, ए डैश सी टू, बस हो गया लेंथ, है ना। यहां से यहां तक की दूरी को लिख सकते हो ना बेटा, this one plus this one, तो यहां से यहां तक ए डैश सी वन, इसका वी है V O plus A dash C two, ये इसके लिए इमेज है तो उधर से ये ऑब्जेक्ट है, ए डैश सी टू क्या है, माइनस you E, but mod में लेंगे तो वो प्लस में ही लेंगे क्योंकि डिस्टेंस वगैरह सब प्लस में होना चाहिए, मॉड में होना चाहिए। तो you will get the length of compound Microscope. ये तो ये सब फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। क्या क्या याद रखना है, एक तो याद रखना है कि टोटल मैग्निफिकेशन दोनों के मैग्नीफाइंग पावर का मल्टीपल होगा। दूसरा चीज क्या याद रखना है बेटा, इसका अलग होगा वीओ बाई you simple, इसका अलग होगा, जैसे सिंपल Microscope का प्रोसेस अपनाया था वही यहां अपना लेना। उसके बाद फाइनल ये होगा, और लेंथ का मतलब दोनों के सेंटर के बीच की दूरी, this one and plus this one, इधर से वीओ इधर से यूई, यस, ये है आपका कंपाउंड Microscope. बहुत अच्छा टॉपिक था, वीडियो को एक दो बार जरूर देखना। अब कंपाउंड Microscope में जब आपने ये पढ़ लिया है, सारा कुछ देख लिया है, अगर आपको लगता है स्क्रीनशॉट लेना है तो you can take the screenshot. ये मैंने पूरा कंपाउंड Microscope पढ़ा दिया है, नोट्स मैं डिस्क्रिप्शन में भेज रहा हूं कंटिन्यूअसली, तो आपको जब नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन क्लिक करना, उसमें नोट्स मिल जाएंगे आपको, राइट। अब मैं इसी में एक चीज बताता हूं, अब आप ध्यान से देखिएगा, ये आपको समझ में आ गया। कंपाउंड Microscope में फिर एक और केस होता है, जरा वो भी आप ध्यान से समझ लो और अच्छे से समझ लो। केस क्या होता है बेटा, जरा सुनो, यहाँ से हटा रहा हूं डेरिवेशन आपकी आप समझ में आ गया आपको। मैं इसको थोड़ा सा रिमूव कर दूं, मैं यहीं पे लिखूंगा, राइट। चलो इसको रिमूव कर दिया। अब मान लो इसमें एक और चीज आता है, हालांकि उसका डेरिवेशन नहीं चाहिए, no need of derivation, syllabus में डेरिवेशन नहीं है, बट थोड़ी जरूरत पड़ती है कभी-कभी क्वेश्चंस करने के समय इसकी जरूरत पड़ती है, तो आप कर लो। और अगली जब वीडियो बनाऊंगा ना तो इसके क्वेश्चंस कराऊंगा, सिर्फ Microscope के एक से एक सवाल कराऊंगा, ठीक है। अब जरा सुनिएगा ध्यान से, जैसे आया कि अगर ये जो इमेज है, कौन फाइनल इमेज बनाता है? आई लेंस। अगर फाइनल इमेज इंफिनिटी पे बन जाए, कोई भी इंस्ट्रूमेंट दो जगह इमेज बनाता है, दिखाई देता है और दिखाई नहीं देता है। अगर दिखाई दे रहा है तो लीस्ट डिस्टेंस पे ये वाला, और दिखाई नहीं दे रहा है इमेज तो समझो इसका इमेज फाइनल इमेज इंफिनिटी पे चला गया। तो अब सोचने वाली बात है, आप समझदार हो, बहुत समझदार। अगर इसका इमेज इंफिनिटी पे है तो आपको मैंने पढ़ाया नहीं था कि जब ऑब्जेक्ट फोकस से, जब किसी लेंस का ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फोकस पे ही आ जाए तभी इमेज इंफिनिटी पे जाता है। ये मैंने पढ़ाया था कॉन्वेक्स लेंस में। अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस फोकल लेंथ से कम है तो वर्चुअल, फोकल लेंथ से ज्यादा है तो रियल, और ऑब्जेक्ट अगर फोकस पे ही आ गया तो इंफिनिटी। तो सोचो अगर इसका फाइनल इमेज दिखाई नहीं दे रहा है, इसका जो A double dash B double dash है वो हमें दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो ऑब्जेक्ट है ये इसके फोकस पे आ गया। तो अगर फाइनल इमेज इंफिनिटी पे है, इसका मतलब जो इसका ऑब्जेक्ट है वो इसके कहां पर है? फोकस पे। इसका मतलब इस केस में अगर आपको इमेज दिखाई नहीं दे रहा है, फाइनल इमेज जो ये बनाएगा दिखाई दे ही नहीं रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो ऑब्जेक्ट था वो अब इसके फोकस पे, फोकस से अंदर नहीं है, अब ये फोकस पे ही आ गया, तभी फाइनल इमेज इंफिनिटी पे चला गया। ओके, तो उस केस में याद रखना मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले में no need of derivation, derivation की जरूरत नहीं है। ट्वेल्थ में अगर हो तो सिर्फ ये आएगा, ये तो स्पेशल केस बता रहा हूं जब आपको इमेज दिखाई ना दे, इनविजिबल, इंफिनिटी पे चला जाए, इंफिनिटी पे, तो फॉर्मूले में सिर्फ वन नहीं होगा, याद वी ओ बाई ओ और यहां डी बाई एफ ई, और लेंथ में क्या हो जाएगा बेटा, सोचो लेंथ में क्या हो जाएगा, इधर से वी ओ और ये जो यूई है ये एफ ई, तभी तो अरे यार ये इधर से वी ओ और इधर से जो यूई था अब क्या बन जाएगा, इसका फोकल लेंथ बन जाएगा, तभी तो इमेज इंफिनिटी पे गया, बस यूई हटकर एफ ई आ जाएगा। यहां मॉड लगाओ तब भी चलेगा क्योंकि फोकल लेंथ तो ऑलरेडी पॉजिटिव होता ही होता है। तो याद रखना ये फॉर्मूला भी हम कंपटीशन में या ट्वेल्थ में कभी-कभी यूज कर सकते हैं, लेकिन ये कब यूज करेंगे, जब बोलेगा कि कंपाउंड Microscope अपने इमेज को लेकर इंफिनिटी पे चला गया, उसका इमेज दिखाई नहीं दे रहा है, तब। याद रखना इस बात को, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो अगर इमेज विजिबल है तो ये magnifying power, magnification, angular magnification जो बोलना है बोलो, और ये लेंथ, और अगर इमेज इंफिनिटी पे है तो ये मैग्निफिकेशन, मैग्नीफाइंग पावर और ये लेंथ। तो ये टॉपिक पूरा का पूरा कंपाउंड Microscope का था बेटा। मुझे पूरी उम्मीद है अपने प्यारे प्यारे स्टूडेंट से कि जरूर समझ में आया होगा, और हम अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। मैं पीछा नहीं छोड़ने वाला आप लोगों का, मैं बार बार वीडियो बना के भेजूंगा आपकी अच्छी पढ़ाई के लिए। अगली वीडियो में मैं इस पूरे कंपाउंड Microscope के क्वेश्चंस कराऊंगा, तो आप वीडियो को देखना, रिवाइज करना और तैयार रहना अगले वीडियो के लिए, जिसमें इसके बहुत अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल्स होंगे। तब तक बेटा टेक केयर, बाय बाय।